अंजी क्या हाल है सबके तश्री फिली हुई है पेपर आ गया है ठीक है कोई बात नहीं बच्चे मैं कुछ-कुछ आपको बेसिक इंस्ट्रक्शन बता रहा हूं जो आपको फोलो करनी है एक्जाम सेंटर में जाने से पहले यह वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट है हर बच्चे कोई वीडियो देखने अपने यार दोस्ते के पास शेयर करना था कि कोई भी इंस्ट्रक्शन मिस ना हो जाए पहले पग में ही आप कुछ गल्ती ना कर बैटो जहां से सुनना छुटी सी वीडियो होगी बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो हो सुनों यह मैंने एक बच्चे का डाउनलोड कर रहा है इस बार वाला फचार सेप्टेम्बर 2022 का ही इसका जो बेसिकली सेंटर है फ्री दबाग है आप मलब सेंटर से वह नहीं है आप देखना बच्चा पूछता है सर क्या क्या चीज़े लेकर जाने क्या नहीं लेकर जाने है इसके अलाव आपको ओरीजनल फोटो अईडनिक्टी काड लेके जाना है इसमें आप अपना आधार काड लेकर जा सकते हैं आपका पैंकर लाइसंस कुछ बना वह लेकर जा सकते बिना ब्लैक पॉल पॉइंट पैन के होगी वो चेक नहीं है यह चीज़ क्लियर होगी आपको वेन्यू पे दस मिनट पहले एटलीस पहुंच जाना है दस मिनट के बाद गेट्स वुड बी क्लोज़ अगर दस बजे पहला पेपर है तो नो पचास पे आप सेंटर के अंदर हो होने चाहिए ठीक है यह तो बेसिक इंस्ट्रक्शन होगी इसके लावा कुछ इंस्ट्रक्शन डिटेल में यहां भी ले रखी है जब आया था तभी आपको देखना चाहिए तक कुछ डिस्क्रिपेंसी है मैंने बच्चों को सब को फोन पर यहीं बताया था जिसका आया थ पिज़र रखना आपके सेलेक्शन तक यह अडिमिट काड़ काम में है कभी पर से निकलते हैं अडिमिट काड़ फेक दो ऐसा मत करना ठीक है कैंडिडेट को यह बात बोले गई है कि अगर कैंडिडेट कोई भी देखों यहां से लिखा हुआ है आपको मोबाइल फोन लेके नहीं जाना है switch of mode में भी आप कोई भी electronic equipment लेके नहीं जा सकते जैसे कि smart watch pen drive camera bluetooth कुछ भी आप लेके नहीं जा सकते अगर आपके पास ऐसी कुछ भी item पाई जाती है तो आपका examination सीधा सीधा cancel हो जाएगा simple watch आप लेके जा सकते हो सिधर सिधर लिखा हुआ है paper में आप simple watch लेके जा सकते हो जो जिस पर basically जो बिल्कुल ballpoint pen ही सिर्फ allowed है और कुछ भी नहीं है जिस बच्चे की clear photograph नहीं है admit card पे अगर आपकी clear photograph नहीं है या फिर आपकी पुरानी photograph admit card पे लगी हुई है तो आप प्लीज बच्चे दो अपनी recent photograph लेके जाना मैं आपको recommend करूंगा हर बच्चा कम से कम दो ballpoint pen और ballpoint pen दो रुपे वाला कोई न ले जाए ठीक है मोटी निप वाला ballpoint pen आपको लेके जाना है जिससे ओमार शीट बनने में easy हो ठीक है और इसके जगाई होती है recommend करता हूं ज्यादा पैसा यह सब लेके ना जाए normal अपने basic जो आपका items चीज़े सिर्फ वो लेके जाए तो इसलिए फोन तो आपको लेके जाना पड़ेगा बाखी और कुछ आप लेके ना जाए मेरी आपसे खास recommendation है ठीक है ज्यादा कुछ आप इधर लेके जा सकते हो देट टू इन ट्रांस्पेरेंट बोटर याद रहे जब आपको OMR sheet मिलेगी आपको OMR sheet पहले अपनी जो details है roll number set venue यह सब अच्छे से बरना है बच्चे हडबढाट नहीं करनी है हर साल के मेरे पास example है देखो इसमें clearly लिखा हुआ है देखो यहां पे permission mistake discrepancy in encoding filling the details of the OMR answer sheet specially with regard to roll number and test bookless series code will render the answer sheet liable for rejection वहां पे invigilator fluid लगा देता है और आपका रोल नंबर आपकर आपने गलत बरदिया ठीक कर देता है लेकिन मैं आपको बता दूंग वह शीट रिजेक्ट हो जाती है अगर आप OMR sheet ढंग से नहीं भरते हो तो आपकी सारी मेहनत बेकार है वरना आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाए ठीक है बाकि आपको टेंस्ट बिल्क instruction को फॉलो करो basic instruction है हर साल पता होती है आपकी admit card के पीछे सब कुछ detail में लिखा हुआ है आप वहां से देख सकते हो मैंने भी खुद नहीं बनाई UPSC का admit card से ही मैं देख रहा हूं सेम चीज़ सीडियस वाले बच्चे के लिए अपलीके बले सारी instruction उसके लिए सेम रहती ठी है तो मुझे लगता ने कुछ भी ऐसी मैंने चीज़ छोड़ दी है जो related कि क्या लेके जाए उसमें कुछ बताओ इसके अलाव आपको कुछ और लेके जाने की ज़रूत नहीं है आपका ID card होगा photo होगी admit card होगा black ballpoint pen होगया simple watch होगी आपको और कुछ जाने की ज़रूत नही है शूज में चपल में कोई दिक्कत होती नहीं है प्रैफर करना सेंडल्स वगएरा वैसे शूज चपल में कोई दिक्कत नहीं है बैंकिंग या फिर नीट वाले एक्जाम में जरूर दिक्कते होती है कोशिश करना जो लड़िया वगएरा है वह कम से कम jewelry पहन के जाए अगर ना पहन के जाए तो इट वूड बी बेटर रिस्टिक्शन कुछ लिखी नहीं हुए बट मैं चाहता हूं कि आप ना पहन के जाए इनके बहुत पंगी होते एक्जाम से सेंटर के बेवज़े की वह इरिटेशन क्रेट करें ठीक है तो यह कुछ वह जर्नल गाइडलाइन सी जो आपको देना चाहता था मैंने बोला था कि एक्जाम से पहले मापके लिए वीडियो बना दूंगा बिल्कुल परिशान मत होना थारा भाई सुमित थारे लिए यहां पर हमेशा प्रेजेंट ठीक ह नहीं तो बस बैस्ट ओफ लग है सबको पूरी लर्न विट सुमित की टीम से और आप फोड के आओगे मुझे पूरा परोसा है कि आप लोग इस बार खड़क वासला जाओगे ठीक है बैस्ट ओफ लग टो लोफ यू जै किंद झाई टीक ही मुझे को लोगे मुझे दमुझे टीक है bricks